हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपना ध्यान भी रख रहे होंगे, पढ़ाई भी साथ साथ कर रहे होंगे। तो आज के जो हम लोग, हमारा जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन है वो टॉपिक है COSMETICS. जी, हम लोग COSMETICS के बारे में बात करने वाले हैं। मैं आपको एक चीज़ पहले ही आपको क्लियर कर दूं कि ये जो टॉपिक मैं पीछे आपको पढ़ा रहा हूं, यहाँ से PHARMACIST एग्जामिनेशन में क्वेश्चन एक से दो क्वेश्चन तो पूरे एक्सपेक्टेड ही हैं। मिनिमम एक क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, आएगा ही आएगा। मैक्सिमम आप दो क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो, उससे भी ज़्यादा तीन तक जा सकते हो। यानी कि एवरेज देखा जाए तो दो क्वेश्चन इस टॉपिक से, मिनिमम देखा जाए तो एक क्वेश्चन, मैक्सिमम देखा जाए तो थ्री क्वेश्चंस। GPAT में भी एक क्वेश्चन जो पूछे जाने की पूरी संभावना होती है इस टॉपिक से। उसके अलावा डीआई वगैरह में बहुत कम पूछा जाता है, इक्के दुक्के अगर कभी आ गए तो आ गए। सो this topic जो कि मेरे पीछे दिख रहा है cosmetics, this topic is going for the going to be important for the pharmacist examination. If you're preparing for the pharmacist examination, definitely you can expect one to two questions. देखिए, आपको लग सकता है कि क्या बच्चों जैसी चीज़ें सर पढ़ा रहे हो, तो हमें शैम्पू हमें पता है रोज़ यूज़ करते रहते हैं, घोलते घालते रहते हैं, डेपिलेटरीज हम लोग वीट वीट लगाते रहते हैं, लिपस्टिक फीमेल्स यूज ही करती रहती है, नेल लैक्वर हम लोग यूज़ करते हैं, इसमें क्या पढ़ाने वाला है। देखिए, यूज़ करने में और उसको पढ़ने में स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से, कॉम्पिटिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत डिफरेंस है। अभी आपको लगेगा कि सर क्या ये सब बच्चों जैसी चीज़ें पढ़ा रहे हो, थोड़ा और अच्छी चीज़ें पढ़ाओ और थोड़ा स्टैंडर्ड का पढ़ाओ। एक बात आपको मतलब बता दूं, दुनिया भर का स्टैंडर्ड क्या करोगे आप पढ़ के? जो क्वेश्चन बनता वही पढ़ो ना आप। बकवास की चीज़ आपको पीएचडी थोड़ी करना है। You want selection, आपको सिलेक्शन लेना है, you don't want any PhD, ठीक है। तो उतना पढ़िए जितना ज़रूरी है। पढ़ करने को इसमें मैं पीएचडी करा दूं लेकिन कोई आउटपुट नहीं आने वाला, और जब दो तीन सवाल आने वाला वहीं से आने वाला, तो क्यों ना वही चीज़ पढ़ी जाए। तो कोई भी टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूँ, चाहे सूटिक्स हो चाहे कोई भी टॉपिक हो, किसी भी टॉपिक को हल्के में मत लीजिए। हर टॉपिक अपने आप में इंपॉर्टेंट है, वहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना पूरी की पूरी है, ठीक है। तो जहाँ जहाँ आपसे रिक्वेस्ट है कि जहाँ जहाँ मैं बताऊं कि ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आ सकता है, ये क्वेश्चन आया हुआ है, उस पॉइंट को लिख लेना है, शॉर्ट नोट बना लेना है, ये आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो आज के सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं वो चार इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले। एक तो हम लोग शैम्पू के बारे में पढ़ने वाले हैं, डेपिलेटरी जिसको हेयर रिमूवर्स भी बोलते हैं, जिसको हेयर रिमूवर क्रीम आप लोग वीट वगैरह देखते होंगे, लिपस्टिक और नेल लैक्वर्स। नेल लैक्वर्स को ही नेल पॉलिश भी बोलते हैं हम लोग, ठीक है। नेल पॉलिश लगाएंगे तो नेल पॉलिश हटाने, तो नेल पॉलिश को हटाने के लिए कौन से एजेंट यूज होते हैं, वो सारी बातें हम लोग जो बात करेंगे। तो प्लीज़ इसको, इस लेक्चर को हल्के में मत लीजिए, इसको अच्छे से पढ़िए, ध्यान से पढ़िए। चलिए कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग समझते हैं जरा। सबसे पहले आया शैम्पू। ये शैम्पू हेड एंड शोल्डर, मेरा कोई इरादा नहीं है किसी का ऐड करने का, ठीक है। एक एक रिप्रेजेंटेटिव इमेज के तौर पे मैंने लिया है, ठीक है, कृपया इसको किसी चीज़ से ना ले।
एक चीज़ और आप देख सकते हो कि बड़ा गुलाबी गुलाबी सा बैकग्राउंड आता रहता होगा। आप कहते हो गुरुजी कतई गुलाबी हो रहे हो। <laughs> भाई देखिए, गुलाबी रंग तो चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो सभी का फेवरेट होता है। ऐसा नहीं कि मेरा फेवरेट है या किसी और का फेवरेट है, ऐसा नहीं है। बैकग्राउंड थोड़ी अच्छी लगती है तो इस वजह से आप प्लीज़ इरिटेट ना हो। अगर इस चीज़ से आप, आपको पर्सनल प्रॉब्लम है, आप मैटर पे, आप कंटेंट पे फोकस करें, ठीक है। मैं भी कंटेंट पे ही फोकस करता हूँ, ज़्यादा बकवास ना करते हुए। शैम्पू क्या है बेसिकली आप देखते होगे, शैम्पू को हम लोग क्या करते हैं, बाल धोने के लिए यूज़ करते हैं हेयर क्लिनसिंग में, यानी कि एक ऐसा कॉस्मेटिक प्रोडक्ट जो कि हेयर क्लिनसिंग में यूज होता है। इसके डेफिनेशन कहीं लिखने की जरूरत नहीं, ये आपको भी पता है, ठीक है, एक छोटे से बच्चे को भी पता है कि शैम्पू लगाने के बाद क्या होता है। मेनली काम क्या होता है, जो बाल वगैरह में डस्टिंग आ गई है, जो पोल्यूशन आ गया है, जो डैंड्रफ है, उसको रिमूव करना, या आपके, आपके जो बाल है उसके नीचे जो लेयर है उसमें अगर कोई फंगल इन्फेक्शन हो गया है, उसके फंगल इन्फेक्शन को रिमूव। तो ये जो डैंड्रफ होता है ना, जिसको कहते हैं डैंड्रफ आ गया है, छोटे छोटे पार्टिकल्स निकलते रहते हैं, वो बेसिकली कुछ नहीं, वो फंगल इन्फेक्शन है। यानी कि फंगल इन्फेक्शन होगा तो उसको सही करने के लिए एंटी फंगल एजेंट यूज करना पड़ेगा। यानी शैम्पू जो भी बनाओगे, अगर डैंड्रफ वाला बनाओगे तो उसमें एंटी फंगल ड्रग यूज करोगे ताकि वो डैंड्रफ वाला मसला जो है ठीक ठाक हो सके। चलो यहाँ पर समझते हैं। अब देखो यहाँ पर मैंने चीज़ें थोड़ी सी लिख के लाया हुआ हूँ ताकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना बने। अगर बहुत ज़्यादा लिखूंगा ना तो लिख लिख कैसे पढ़ाऊंगा, तो यही सेम कंटेंट आपको दो घंटे में मिलेगा और नोट्स भी आपके तैयार नहीं होंगे। आप चीज़ों को समझिए, जहां आपको लगे कि इंपॉर्टेंट है वीडियो को पॉज करिए, लिख लीजिए, ठीक है, आपको कोई दिक्कत नहीं। आप तो पीछे कर सकते हो ना, मैं पीछे आगे नहीं कर सकता यहाँ रिकॉर्ड में। जो मेन कंपोनेंट है वो सर्फेक्टेंट होता है, सबसे बड़ी बात है surfactant. Surfactant is the main component inside the shampoo. और सर्फेक्टेंट क्या करता है, जो लिपिड्स, जो तेल वेल लगा के रखे रहते हो ना, दो दो किलो चमेली का तेल लगा के घूमते हो आप, उसको साफ करने के लिए, तेल, डस्ट, डैंड्रफ, ये सबको साफ करने के लिए। तो जितनी ज़रूरतें होंगी, एक सिंपल शैम्पू भी आ सकता है और एडवांस शैम्पू भी आ सकता है। जैसे मान लो सिंपल शैम्पू होगा तो उसमें केवल सर्फेक्टेंट पड़ा होगा, ठीक है, क्लिनिक प्लस वगैरह जैसे सिंपली पड़ा हुआ है, तो वो केवल बाल साफ करने का, धुलने का काम करेगा और उसमें से झाग निकलेगा तो फोमिंग एजेंट। मैं कह दूंगा आपको शैम्पू बनाना है तो आप साफ करने वाला एक एजेंट डाल दोगे तो यही सर्फेक्टेंट आपने डाल दिया। लेकिन सर्फेक्टेंट क्या कर देता है, बाल को रूखा रूखा कर देता है, बाल टूटने लगते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो सर्फेक्टेंट होते हैं ना, ये जो हेयर में प्रोटीन, प्रोटीन आपके पड़ी हुई, आप बताइए कौन सी, क्या केराटिन प्रोटीन होती है हेयर में और कौन सी प्रोटीन होती है, उसके साथ ये रिएक्शन करता है। यानी कि जो सर्फेक्टेंट हम लोग ज़्यादातर यूज करते हैं, सल्फेट कंपाउंड यूज होता है, सल्फेट कंपाउंड, ये, ये जो सर्फेक्टेंट ज़्यादातर होते हैं सल्फेट कंपाउंड मोस्टली हम लोग यूज करते हैं। अगर ऑप्शन में सल्फेट कंपाउंड देखे तो आप समझ जाना। जैसे यहाँ पर मैंने देखो लिखा हुआ है एस एल एस, तो ये सर्फेक्टेंट की भी तरह काम कर रहा है एस एल एस, और फोमिंग एजेंट के तौर पे भी झाग क्रिएट करने के लिए भी यूज हो रहा है। तो दोनों का काम हो रहा है, इसलिए एस एल एस से काम हो जा रहा है। अब हमें अगर मान लो डैंड्रफ हुआ है तो एंटी डैंड्रफ एजेंट चाहिए, यानी कि एंटी फंगल एजेंट चाहिए, तो एंटी फंगल एजेंट यहाँ पर यूज करते देखो, एंटी डैंड्रफ जिसको बोलते हैं या एंटी फंगल एजेंट। तो याद रखिए कहां से सवाल पूछा जाता है, यहां से। सर्फेक्टेंट कौन सा यूज होता है, क्लींसिंग एजेंट कौन सा यूज होता है, एस एल एस। पूरा नाम क्या है, सोडियम लॉराइल सल्फेट। लिखते रहिए साथ साथ, ठीक है, समझते भी रहिए, लिखते रहिए। उसके अलावा अगर डैंड्रफ है, बहुत ज़्यादा फंगल इन्फेक्शन हो गया, उसकी वजह से छोटे छोटे पार्टिकल निकल रहे बालों में, कंघी मारते तो यहाँ सामने दिखता है, एंटी डैंड्रफ एजेंट यूज करोगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो सवाल यहाँ से पूछा जाता है वो एंटी डैंड्रफ एजेंट जो यूज होता है वो सेलेनियम कंपाउंड होता है, ये वाला compound selenium disulphide. So anti dandruff agent basically क्या होते हैं, they are nothing but anti fungal agent. और कौन सा इंपॉर्टेंट होता है, selenium disulphide. Selenium disulphide is used as anti dandruff agent. यहां से सवाल पूछा जाता है कि एंटी डैंड्रफ एजेंट कौन सा होता है, सेलेनियम डाइसल्फाइड। उसके अलावा कीटोकोनाजोल, जिंक पायरिथायोजोन। अब देखो कीटोकोनाजोल तो एंटी फंगल है ही, आप जानते ही हो, जिंक पायरिथायोजोन है ही, लेकिन सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछा जाता है, जो ज़्यादातर आया हुआ है, वो सेलेनियम डाइसल्फाइड से आया हुआ है। इसको पॉइंट आउट करके लिख लेना है। यहाँ से दो सवाल अगर बनेगा तो यहाँ से स्लाइड में यहीं से बन सकता है। चलिए अब आगे देखते हैं जरा, और भी क्या कुछ शैम्पू वगैरह में है। अब देखो अगर मान लो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो एंटीबैक्टीरियल ये एजेंट यूज कर दोगे तो ये यूज होता है ट्राइक्लोसन। ये फिर से लिख देता हूं मैं, triclosan. Triclosan as a antibacterial agent use होता है। इस पर भी सवाल पूछा जा चुका है, प्लीज इसको रिमेंबर कर लीजिए। इमोलिएंट, इमोलिएंट क्या करता है आप मुझे बताएंगे कि इमोलिएंट का काम क्या होता है, इमोलिएंट और ह्यूमेक्टेंट दोनों में फर्क क्या होता है ये आप बताएंगे, और दोनों की फंक्शनिंग में क्या होता है। तो इमोलिएंट के तौर पर हम लोग लैनोलिन यूज करते हैं, पैराफिन ऑयल यूज करते हैं, ठीक है। और ह्यूमेक्टेंट, ह्यूमेक्टेंट क्या होता है, मॉइस्चर को रिटेन करने वाला एजेंट। जनरली हम लोग ग्लिसरीन यूज कर लेते हैं, ग्लिसरीन एज ह्यूमेक्टेंट यूज कर लेते हैं हम लोग, ठीक। तो ये है, तो शैम्पू जो आप लगाते थे, जो आप जानते थे, उससे अलग है यहाँ पढ़ना है, because you are dealing with the competitive examination. तो कंपटीशन में जो पूछा जाएगा उसकी उस तरह से पढ़ाई करनी है, लल्लू पंजू की तरह पढ़ाई नहीं करनी है, एक स्टैंडर्ड सेट करके चलना है। और जब मेरा एक्सपीरियंस है ये सब चीज़ों को, तो मेरे एक्सपीरियंस को मैं बार बार कहता हूँ कि एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस it means मैंने एग्जाम दिया हुआ है, क्रैक किया हुआ है, चीज़ें समझी हुई है, और एग्जाम अब भी मैं देता रहता हूँ ताकि मेरे अंदर की कॉम्पिटिटिवनेस बनी रहे, ताकि ट्रेंड मुझे पता लगते रहे, ताकि पैटर्न पता लगता रहे। ये जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बोलता रहा तो एक दिन की मेहनत नहीं है, इस पर मैंने रिसर्च किया हुआ, मेरे कई सालों की मेहनत है, मेरा अकेडमिक करियर पूरा है इस पर, ठीक है। ये तारीफ वाली बात नहीं है, कुछ चीज़ें समय के साथ साथ समझ में आती है, वरना मटेरियल तो सब आप छाप लोगे, सब ला के पूरा नेट से पढ़ लोगे, विकीपीडिया खोल खोल के। उसके अलावा डेपिलेटरीज या हेयर रिमूवर्स, अब देखिए यहाँ पर ज़्यादातर हम लोग वीट यूज़ करते हैं, वीट हेयर रिमूवर्स। तो नाम स्टैंडर्ड नेम, टेक्निकल नेम क्या है, डेपिलेटरीज, ये याद रखना है। फिर से मैं लिख देता हूं, डेपिलेटरीज, डेपिलेटरीज।
या इसको बोलते हैं हेयर रिमूवर्स, बाल हटाने वाले, ठीक है, दोनों यही है, लेकिन स्टैंडर्ड नेम से आता है डेपिलेटरीज के नाम से। और डेपिलेटरीज में जो सबसे मेन कंपोनेंट होता है जहां से सवाल बनता है वो ये है, आपके स्क्रीन पर रहा ये थायोग्लाइकोलिक एसिड, एकदम बिल्कुल रट्टा मार के रखना है। Thioglycolic acid, this is the agent that is used as a main ingredient in depilatories, ठीक है। तो ये एक सवाल तो यहां से है। दूसरा सवाल जब सब सेमेस्टर एग्जामिनेशन देते तो पूछता है कि कैसे हेयर रिमूविंग का काम करता है। ये क्या करता है ना, जो केराटिन में डाइसल्फाइड बॉन्ड है ना उसको डिसॉल्व कर देता है। हेयर में जो केराटिन प्रोटीन है उसके डाइसल्फाइड बॉन्ड को ब्रेक कर देता है और बाल लूज होने लगते हैं, और फिर इसको रिमूवर से ऐसे घिस घिस के रिमूव कर देते हो आप। देखा होगा आपने, थोड़ी देर लगाने के बाद छोड़ना पड़ता है पाँच मिनट दस मिनट, ताकि बाल लूज हो। वो रिएक्शन करता है क्योंकि ये सब केमिकल कंपाउंड है, तो केमिकल कंपाउंड जो हेयर में केराटिन है उसके स्ट्रक्चर में जो डाइसल्फाइड बॉन्ड प्रेजेंट है उसको ब्रेक कर रहा है, उसको तोड़ रहा है और बाल को लूज कर रहा है, वो इजीली फिर स्क्रैप आउट हो जाता है बाल। वही चीज़ है। तो थायोग्लाइकोलिक या थायोलैक्टिक एसिड दोनों होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो पूछा गया जो ट्रेंड में है थायोग्लाइकोलिक एसिड, यानी कि थायो कंपाउंड अगर कहीं दिख जाए डेपिलेटरीज ऑप्शन में हो, टिक मार दीजिए एकदम अंधी मार के, बिल्कुल जय माता दी बोल के, ठीक। यहां से सवाल पूरा संभावना बनने की होती है। अब जरा देखते हैं कि काम कैसे करते हैं। मैंने आपको थोड़ा एक आइडिया दे दिया डेपिलेटरीज कैसे काम करते हैं। जो आपकी हेयर है ना ये, उसमें केराटिन प्रोटीन है, उस केराटिन प्रोटीन में डाइसल्फाइड बॉन्ड, यहां देखो लिखा होगा डाइसल्फाइड बॉन्ड को केराटिन में तोड़ते हैं और लूज कर देते हैं हेयर को थोड़ी देर के बाद। इसीलिए लगाने के बाद पाँच मिनट दस मिनट पंद्रह मिनट छोड़ा जाता है इसको, ताकि वो रिएक्शन हो जाए, उसके बाद they are easily remove out. Got the point? Okay, coming on next. Next one is lipstick. देखिए हर फीमेल्स का बहुत शौक होता है कि वो अलग अलग शेड्स के लिपस्टिक लगाए, तो लेकिन उस पॉइंट ऑफ व्यू से हमें नहीं पढ़ना है, हमें पढ़ाई के examination competitive point of view से क्या होता है लिपस्टिक में, वो चीज़ें हमें समझना पड़ेगा, ये सब नहीं पूछा जाता। अब एक सोच के देखिए कि एक लिपस्टिक क्या होता होगा। इस लिपस्टिक को ये जो स्ट्रक्चर है इसको शेप देने के लिए कुछ तो स्ट्रेंथ प्रोवाइड होगा ना, तो कोई एक ऐसा एजेंट होगा जो इसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा लिपस्टिक को, ठीक है। कुछ क्या होगा, कलरिंग एजेंट के तौर पर यूज होगा, कलर एजेंट के तौर पर भी यूज होगा, ठीक, ये सारी चीज़ें। और ये जो कुछ कुछ वैक्स होंगे, कुछ मटेरियल यूज होंगे, कुछ बेसेज यूज होंगे, तो वो सारी बातें हम लोग जो है देखेंगे। या अननेसेसरी चीज़ मैं जो है डिलीट मार देता हूँ क्योंकि नोट्स मुझे आपको शेयर करना है, डिजिटल नोट्स, ताकि आपको आसान रहे। देखिए जो लेक्चर मैं पढ़ा रहा हूँ अगर उसी तरीके के नोट्स आपसे शेयर करूंगा ना तो आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में आएगी। अगर मैं प्रिंट करके छाप करके बड़ा बड़ा दस दस पन्ने का नोट बना दूंगा ना तो धूल फांकती रह जाएंगी नोट, बिल्कुल आप पढ़ाई वढ़ाई नहीं हो पाएगी आपकी, फ्रस्ट्रेट और हो जाओगे। आना यहीं से सवाल, तो पच्चीस पन्ना क्यों पढ़ना आपको, ठीक है, सिंपल सी बात है। सो डिजिटली जाइए, समझिए इस चीज़ को। अब देखिए कंपोजिशन, कंपोजिशन में क्या क्या चीज़ें हमें देखनी होती है। देखो कंपोजिशन में ये बेसिकली क्या होते हैं ना, ये ये जो बेसेज होते हैं ना, एक सेकंड जरा, ये ऑयल्स होते हैं, ऑयल्स या वैक्सेज होते हैं, ठीक है, ज़्यादातर बेसेज, यानी कि जो मेन कंपोनेंट होता है वो होता है बेस इसका। जैसे ऑइंटमेंट बेस होता है, सपोजिटरी बेस होता है, वैसे इसका बेस होता है। तो बेस में या तो वैक्स यूज किया जाता है या ऑयल्स यूज किया जाता है। ऑयल्स में भी मिनरल ऑयल यूज किया जाता है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ऑयल में भी मिनरल ऑयल यूज किया जाता है, मिनरल ऑयल यूज किया जाता है। वैक्सेज में ये सारे वैक्सेज यूज किए जाते हैं, ये सारे, ठीक है। अब देखो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है वो जरा समझ लो। आपने पढ़ा होगा cocoa butter, lanolin, bees wax, candelilla wax, carnauba wax. सबसे इंपॉर्टेंट जो पूछा जाता है वो कोकाओ बटर, बीज वैक्स और कार्नोबा वैक्स। जब भी लिपस्टिक आपने लैब में बनाया होगा कार्नोबा वैक्स का यूज किया होगा। अगर आप अच्छे कॉलेज से पढ़ाई की हो, आपकी लैब अच्छी सेटिंग होगी तो कार्नोबा वैक्स, ठीक है। Waxes as a base, mineral oil as a base use कर रहे हैं। इमोलिएंट हम लोग यूज करते हैं, कौन सा इमोलिएंट यूज करते हैं लिपस्टिक में आप बताइए। इमोलिएंट का फंक्शन क्या होता है आप बताइए, कुछ आप भी तो करेंगे। एंटीऑक्सीडेंट्स, अब एंटीऑक्सीडेंट क्यों यूज करते होंगे ये सोच के देखिए कि लिपस्टिक में एंटीऑक्सीडेंट, भाई आप केमिकल यूज कर रहे हो ना वहां पे, एंटीऑक्सीडेंट क्या करते हैं, एजिंग प्रोसेस को रिड्यूस करते हैं, श्रिंकिंग को रिड्यूस करते हैं। यहां पर एंटीऑक्सीडेंट क्यों कर रहे हैं, ताकि ऑक्सीडेशन प्रोसेस ना हो वहां पर, ठीक है, स्किन को भी सही रखे और साथ साथ केमिकल कंपाउंड डिग्रेडेशन भी ना हो लिपस्टिक बनने के बाद, इसलिए एंटीऑक्सीडेंट यूज कर रहे हैं हम लोग, ठीक। उसके बाद जो हम लोग पिगमेंट यूज करते हैं वो यूज करते हैं टाइटेनियम डाइऑक्साइड। देखिए COSMETICS में ना ये टाइटेनियम डाइऑक्साइड बड़ा फेवरेट होता है, जैसे सब्जी में आलू फिट हो जा जाएगा ना, ऐसे टाइटेनियम डाइऑक्साइड यूज हो जाता है ये, ठीक है। तो टाइटेनियम डाइऑक्साइड को भूलिए मत, ये बहुत काम की चीज़ है, इंपॉर्टेंट चीज़ है। चलिए अब आगे देखते हैं जरा। कलरिंग एजेंट, कोई भी कलर आप, आप यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कलर से सवाल नहीं पूछा जाता, ये सवाल पूछा जाता है। ये यूपीएससी में भी पूछा हुआ था। यूपीएससी 2018 का जो मैं पेपर में देख रहा था, मेरे दोस्त ने दिया था, तो उसमें भी ये पूछा गया था। उसमें ऑप्शन में आया था लेड लिपस्टिक वाले कंपाउंड से मैच करना था, match of the following question आया था, उसमें ये पूछा गया था। तो जो लिपस्टिक के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है ना, वो लेड कंपाउंड की, यानी कि लेड टॉक्सिसिटी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, लेड एसोसिएटेड टॉक्सिसिटी। टॉक्सिसिटी पानी में लेड और आर्सेनिक दोनों की हैवी मेटल्स की टॉक्सिसिटी हो सकती है, लेकिन जो लिपस्टिक है उसमें सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होती है लेड पाया जाता है, लेड के ट्रेसेस पाए जाते हैं, ठीक है। So the biggest issue is lead traces, ये आपको याद रखना है लिपस्टिक के साथ, ये इंपॉर्टेंट है। The main toxicity that is lead toxicity. और कैसे पता लगे, कुछ यूरोपियन कंट्रीज और कुछ अमेरिकन कंट्रीज के लोगों ने इसको स्टडी किया, यूएसएफडीए फिर उसमें आई, चेन में आई, उसको बोला गया अ पॉइजन किस रिपोर्ट। एक रिपोर्ट थी, उसका नाम था, ये सवाल नहीं पूछा जाएगा, बस आपके जानकारी के लिए बता रहा हूँ। अब पॉइजन किस नाम से रिपोर्ट जनरेट किया, उसमें यूरोपियन कंट्रीज और अमेरिकन कंट्रीज, जो वेस्टर्न कंट्रीज थे, जो फर्स्ट कंट्री जिसको बोलते हैं, वो सारे कंट्री ने मिलकर स्टडी किया था और उसमें पाया कि लेड के ट्रेसेज जो है लिपस्टिक में पाए जाते हैं, ये बड़ी प्रॉब्लम करते हैं। और आप समझ सकते हैं, आप बताएंगे कमेंट, कमेंट करके आप आंसर देंगे कि लेड क्या न्यूरो डिजनरेशन का काम करता है, न्यूरोटॉक्सिसिटी काम करना है, क्या ब्रेन से एसोसिएटेड फंक्शनिंग को डिस्टर्ब करता है। लेड की प्रॉब्लम क्या, अगर लेड टॉक्सिसिटी हो गई तो बंदे को क्या प्रॉब्लम हो सकती है, ये भी सवाल पूछा जाता है। और लगे हाथ आप ये भी बताइए कि अगर लेड की किसी को पॉइजनिंग है, मैं लिख देता हूं यहां पर, आप इसका भी जवाब बताएंगे। लेड पॉइजनिंग, ये GPAT का सवाल है, एंटीडोट वाला पूछा जाता है। लेड पॉइजनिंग में कौन सा एंटीडोट यूज किया जाता है, क्या ईडीटीए यूज किया जाता है? मैं सवाल पूछ रहा हूं, बता नहीं रहा हूं। क्या ईडीटीए यूज किया जाता है या फिर कुछ और, ठीक है, वो आप बताएंगे कौन सा एंटीडोट यूज किया जाता है अगर लेड की पॉइजनिंग हो गई तो। गूगल करेंगे दो मिनट में आ जाएगा। चलिए अब जरा आता है नेल लिक्वर या नेल पॉलिश या नेल वार्निश या नेल इनेमल। देखो कितना सुंदर सा नेल वेल पे लगा रखा है पॉलिश, आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। फीमेल्स नायका वायका के ब्रांड यूज करते रहते हैं, शायद नायका का ही आता है, पता नहीं, I don't know exactly, ठीक है। नेल लैक्वर्स, लिक्वर नहीं लैक्वर्स, नेल लैक्वर्स, इसी को बोलते हैं नेल पॉलिश और नेल इनेमल, ठीक है। ये सारी चीज़ें से नेल वार्निश, ठीक है, पॉलिश, जहां वार्न पॉलिश वार्निश, ये दोनों बात एक ही हो जाती है, ठीक है। अब देना इंपॉर्टेंट समझते हैं, जब नेल लिक्वर्स आप बनाते हो तो क्या चीज़ें आप देखते होगे, एल एक नेल पे कोटिंग हो जाती है, तो कोटिंग करने के लिए क्या होगा, एक पॉलीमर चाहिए होगा। फिर वो कोटिंग नेल, क्योंकि देखिए उभार होता है, कहीं उभरा होता है, कहीं नीचे होता है, तो फिल्म ब्रेक हो सकती है, तो यानी कि प्लास्टिसाइजर एजेंट भी यूज होगा, ठीक है। उसके अलावा नेल पॉलिश आपने लगा ली तो चमकने वाला एजेंट भी चाहिए होगा, तो चमकने वाला एजेंट भी डालना पड़ेगा आपको। तो ये ऐसे थोड़ा सा सोचिए, थोड़ा सा क्रिएटिव बनिए इस चीज़ को लेके कि अगर नेल पॉलिश बनाएंगे as a ceutics person, as a formulation scientist आप क्या सोचते होंगे, या as a as a cosmetic developer आप क्या सोचते होंगे, इसके बारे में सोचिए। तो वही चीज़ है, सारी चीज़ें देखिए यहाँ पर मैंने लिख रखा है ऑलरेडी। अब देखिए film forming polymers, film forming polymers, ये जो फिल्म फॉर्मिंग पॉलीमर्स होते हैं ना, अब पॉलीमर है तो पॉलीमर अगर मान लो पाउडर फॉर्म में, तो ऐसा तो है नहीं कि पाउडर की तरह पेस्ट बना के फिर लगा दिया, नहीं, इनको ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में घोलना पड़ेगा। यानी कि जो, जो फिल्म फॉर्मिंग पॉलीमर है, प्लास्टिसाइजर नहीं, film forming agent is different, plasticizer is different, please make sure that. जो पॉलीमर होगा वो पॉलीमर क्या होगा, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में। अब कहोगे गुरुजी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट क्यों? अच्छा ये बताओ, अगर एक्वस, एक्वस सॉल्वेंट होगा, उसमें अगर घुल भी गया तो क्या वो इवापोरेट होगा? नहीं। आपने नेल पॉलिश लगाया, आपको इमरजेंसी में पार्टी में जाना, सूखेगा वो? बैठ के सुखाते रहो पूरे दिन तक। तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट यूज करते हैं हम लोग ज़्यादातर।
ठीक है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट हम लोग ज़्यादातर यूज करते हैं डिजोल्व करने के लिए। क्यों? क्योंकि वो इवेपोरेट हो जाते हैं इजीली ये। ठीक है, तो ऐसे कंपाउंड यूज करेंगे जो वोलेटाइल ही नेचर होंगे। लेकिन आप कहीं भी किसी भी फॉर्मुलेशन में दवा में अगर आप ऑर्गेनिक कंपाउंड यूज कर रहे हैं तो टॉक्सिसिटी होने के पूरे चांसेज हैं। समझ गए? ये देखो, तो अब देखो सवाल कहाँ से, फिल्म फॉर्मिंग पॉलीमर में जो यूज होते हैं, जो भी पॉलीमर यूज होते हैं उनको घोला कहाँ जाता है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में। तो कौन सा सबसे ज़्यादा जो फिल्म फॉर्मिंग पॉलीमर यूज होता है वो नाइट्रोसेल्यूलोज यूज किया जाता है। एकदम रट्टा मार के रखिए, यहाँ से सवाल आता है। Nitrocellulose, nitrocellulose is used as film forming polymer in nail lacquers. This is going to be the very important question, please write down this, nitrocellulose. ठीक, उसके अलावा प्लास्टिसाइजर, एक बार लग गया तब वो टूटे फूटे नहीं, फिल्म रप्चर ना हो, तो उसके लिए हम लोग यूज करेंगे प्लास्टिसाइजर, डाई ब्यूटाइल थैलेट या कैम्फर। आप कहोगे गुरुजी कैम्फर कहाँ पॉलीमर की तरह, भैया यही तो लिखा हुआ था। थोड़ी देर के लिए मैं भी मतलब सब पका सा गया बिल्कुल कि camphor as a film form में कैसे यूज होता होगा। आप मुझे एक्चुअली बताना, मैं, मैं भी इस पर थोड़ा रिसर्च करूंगा कि camphor as a film forming agent कैसे यूज हो रहा है। ये, ये तो बात समझ में आ रही है, di butyl phthalate, phthalate compound use होते हैं इजीली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डाई और पिगमेंट, देखिए टाइटेनियम एंड क्रोमियम ऑक्साइड आ गया ना, टाइटेनियम क्रोमियम ऑक्साइड, इनसे पीछा नहीं छूटेगा टाइटेनियम और क्रोमियम ऑक्साइड से। ठीक, उसके अलावा ओपेलेसेंट पिगमेंट्स जो चमक प्रदान करते हैं, जो शाइनी लुक देते हैं इसको, तो कौन सा यूज होता है, माइका और बिस्मथ ऑक्सीक्लोराइड, ये पूछा जाता है। बिस्मथ, बिस्मथ के कंपाउंड जनरली यूज करते हैं। Bismuth oxychloride is used as opalescent compound in nail lacquers. अच्छा, एक आप, आप कहेंगे कि सर ये बताइए नेल लैक्वर्स तो लगा लिया, क्या आप हटाएंगे ना इसको? हटाने के अब देखो बड़ी मेहनत से तो लगाते हैं, फिर उसके बाद महिलाएं उसको घिसती रहती हैं, घिसती रहती हैं, घिसती रहती हैं, रिमूव करने में पसीना छूट जाता है, लगाने में तो बड़ा मजा आता है कि चलो पार्टी में जाएंगे। ठीक है, उसके अलावा एक चीज़ देखो मिस कर गया मैं, अभी इन्फॉर्मेशन ये यहाँ दिख गई। अब वही चीज़ है ना, दिमाग में हर चीज़ नहीं रहती। देखो लिखने का फ़ायदा हो गया कि नहीं, थोड़ा सा मुझे अचानक याद आ गया, नहीं तो मैं भूल जाता। कुछ स्टेबलाइजर भी यूज होते हैं जो यूवी लाइट स्टेबलाइजर होते हैं, जैसे बेंजोफिनोन वन, ये नहीं पूछा जाता लेकिन एक आपकी जानकारी के लिए थोड़ा सा जानना चाहिए, क्या पता दिमाग फिर जाए पूछ ले। नाइट्रोसेलुलोज पूछता है, बहुत ज़्यादा पूछता है, दो तीन बार सवाल पूछ चुका है उससे। अब नेल पॉलिश को रिमूव कैसे करेंगे? जाहिर सी बात है किसी चीज़ को हटाने के लिए हम लोग ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का सहारा लेते हैं, और सबसे इंटेंस जो समझ में आता है, आसान में दिखता है, वो एसीटोन दिखता है। पकड़ लो एसीटोन को, एसीटोन से लग, रगड़ लगा लगा के रगड़ रगड़ के छुटा दो उसको। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, नेल के ऊपर आर्टिफिशियल नेल लगाते हैं। वो किसके होते हैं? एक्राइलेट्स के आर्टिफिशियल नेल। यहाँ लिख देता हूँ आर्टिफिशियल नेल किसके होते हैं? एक्राइलेट पॉलीमर के।
एक्राइडेट पॉलीमर्स, ठीक। तो एसीटोन जनरली यूज होता है, लेकिन प्रॉब्लम एसीटोन के साथ ये है कि ये इतना तेज है ना कि ये जो आर्टिफिशियल नेल लगे होते हैं ना उनको घोल देता है, तोड़ देता है, डिसॉल्व कर देता है। कहोगे गुरुजी फिर क्या, फिर लो ये इथाइल एसीटेट, ये यूज करो। ऑप्शन तो देखो कि इस प्रकृति को कभी भी वैक्यूम पसंद नहीं है। ब्रेकअप हुआ, सीट भर जाएगी आके, <laughs> वैकेंसी जैसे क्रिएट हुई, आपकी नौकरी छूटी एक जगह से, दूसरा बंदा आएगा नौकरी ले लेगा। कहीं भी नेचर में, प्रकृति में vacuum is not going to be acceptable. जगह फिल होनी ही होनी है, चाहे वो रिलेशनशिप का मैटर हो, चाहे वो किसी भी चीज़ का मैटर हो, each and every place is replace. तो ये भाई साहब गए, लो इनका आ गया दूसरा जोड़ीदार। एसीटोनाइट्राइल यूज करते हैं, जिसको एसीएन में शॉर्टकट हम लोग बोलते हैं, एसीटोनाइट्राइल हम लोग इसको generally as a mobile phase, लगे हाथ बता रहा हूँ, मोबाइल फेज यूज करते हैं एचपीएलसी में, हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी में, ठीक है। आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, ये सारी चीज़ें, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो यूज होता है वो एसीटोन यूज होता है, आप सभी ने एसीटोन यूज किया होगा, देखा होगा इसमें, ठीक है। जो रिमूवर होता है उसमें एसीटोन ही जनरली होता है और एसीटोन इवेपोरेट हो जाए बहुत जल्दी। तो आज के सेशन में इतना ही रहने देते हैं हम लोग। आशा करता हूँ कि आपको चीज़ें थोड़ी समझ में आई होंगी, थोड़ी सी आपके नॉलेज में वृद्धि हुई होगी। तो मेरे ख्याल से आज के सेशन में पूरा फार्मास्यूटिक्स जो जनरल फार्मेसी है, जहाँ से सबसे ज़्यादा पूरे फार्मास्यूटिक्स में, देखिए मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ, पूरे फार्मास्यूटिक्स में सबसे ज़्यादा जनरल फार्मेसी या इंडस्ट्रियल फार्मेसी से पूछा जाता है सवाल, ये बात आप याद रखिए। जो फर्स्ट सेमेस्टर में अगर आप बी फार्मा के कैंडिडेट हैं तो जनरल फार्मेसी और उसके अलावा जो इंडस्ट्रियल फार्मेसी, टैबलेट और सिरप, कैप्सूल, पेरेंटल, वो वहाँ से सेक्शन से पूछा जाता है, ठीक है। तो जनरल फार्मेसी में इतना ही रहने देते हैं, इतने सेशन काफ़ी जहाँ से सवाल बनते हैं। अब इस पर पीएचडी नहीं करेंगे, ठीक है। इसके बाद जो है सीधे इंजीनियरिंग और उसके जो मिल्स वाले, साइज रिडक्शन वाले पोर्शन है, उन सब का प्रिंसिपल बहुत पूछा जाता है, डिस्टिलेशन क्या है उसके बारे में थोड़ा बहुत पूछा जाता है, ठीक है। उसके अलावा फिर बायोफार्मास्यूटिक्स के दुख के क्वेश्चन थोड़े बहुत पूछ लिए जाते हैं। उसके बाद टैबलेट, कैप्सूल, सिरप, इंजेक्टेबल, इन सब से सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हो जाएगी सूटिक्स खत्म, थोड़े बहुत एक आध दो सवाल एनडीडीएस आ जाते हैं, वो टॉपिक पढ़ लेंगे, सूटिक्स खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो सूटिक्स बहुत नहीं है और इतने ही सूटिक्स आपके GPAT के लिए भी सफिशिएंट है, इतने ही सूटिक्स डीआई के लिए भी, और इतने ही सूटिक्स सफिशिएंट है PHARMACIST एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। तो ज़्यादा हम लोग सूटिक्स पे बहुत ज़्यादा लेक्चर नहीं, आप वैसे तो पढ़ने दोगे फालतू की चीज़ें बहुत पढ़ोगे तो बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, लेकिन आउटपुट जीरो है। इस समय समय कम है आपके पास। हमेशा ऐसी चीज़ों को पढ़ना चाहिए जहाँ से आपका आउटपुट मैक्सिमम हो। फालतू की चीज़ें पता लगा छः महीने पढ़ा आया एक सवाल, तो ऐसी जगह क्यों समय वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। कम पढ़ो, थोड़ा पढ़ो, सॉलिड पढ़ो।
दो दो घंटे जरूर नहीं कि दस दस लेक्चर एक एक दिन में पढ़ रहा हो, एक लेक्चर पढ़ो, दो लेक्चर पढ़ो, लेकिन सॉलिड पढ़ो। ऐसा पढ़ो कि ज़िंदगी में याद रहे, लगे कि हाँ किसी बंदे ने आपको पढ़ाया था। और वही प्रिपरेशन बार बार तैयारी नहीं होती, एक बार प्रिपरेशन होती है DI, NIPER, GPAT, पूरी कोई भी एग्जाम। और जहां आपका एक एग्जाम निकला, मैं आपको गारंटी दे सकता हूं, आपका कॉन्फिडेंस इतना हाई हो जाएगा ना, फिर तो कोई भी एग्जाम दे दो, फार्मेसी का सब वाट लगा दो सबकी, ठीक है। और स्टैंडर्ड इतना है वीडियो में, from basic onward to standard level, easily you can crack the drug inspector examination, believe me, ठीक है। तो ज़्यादा बकवास ना करते हुए, ज़्यादा बातें बढ़ाते नहीं हुए, वीडियो को लंबी नहीं खींचते हैं, वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अपना ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार।